हेलो दोस्तों, वेलकम बैक मैं चनल देव ओनलाइन हेल्प दोस्तों SSC की तरफ से 2022 में होने वाली भरतियों को लेकर exam calendar जारी कर दिया गया है इस calendar में SSC की तरफ से होने वाली सभी भरतियों के बारे में आपको जानकरी मिलने वाली है कौनसी भरति के लिए कब exam conduct कर रहे जाएगा और कब से कब तक आप online form fill up कर पाओगे तो इस वीडियो में आपको notification के माध्यम से full details दिखाने वाले हैं तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से request हैं अगर आपने अभी तक इस वीडियो को like नहीं किया तो like कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो उसे subscribe करके bell icon को all press कर लीजिए तो चलिए दोस्तों आपको मैं notification दिखा दीता हूँ तो friendly यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टाप selection commission यहाँ पर जो calendar जारी किया गया है upcoming vacancy को लेकर उसके बारे में आपको यहाँ पर पूरी detail मिलेगी तो यहाँ पर देख सकते हैं पोस्ट combine higher secondary 10th plus 2 level examination की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं SSC CHSL की बात करें तो tier 1 की जो पोस्ट निकाली जाएंगी इसके जो यहाँ पर online form फिलप कर पाएंगी आप 1 फरवरी 12 से लेकर 7 March 12 तक exam की बात करें तो मई 12 में exam conduct करा जाएगा थर्ड जो पोस्ट रखी गई है यहाँ पर multitasking non-technical staff के लिए यहाँ पर रखी गई है tier 1 तो आप देख सकते हैं इसके जो online form फिलप होंगे वो 22 March 1222 से लेकर 30 अपरेल 1222 तक आप फिलप कर पाएंगे exam की बात करें तो जून 1222 में exam conduct करा जाएगा फूर्थ नम्मर पर जो वेकेंसी रखी गई है selection post examination के लिए तो यहाँ पर देख सकते हैं इसके online form फिलप होंगे 10 माई 1222 से लेकर 9 जून 1222 तक आप online form फिलप कर पाऊगे जुलाई 1222 में exam conduct करा जाएगा इसके बाद यहाँ पर फिफ्ट नम्मर पर जो वेकेंसी रखी गई है requirement of head constable तो आप देख सकते हैं धहली पुल इसके अंतरगत जो head constable की वेकेंसी निकाली जाएगी तो इसके जो online form फिलप होंगे 17-5-2222 से लेकर 17-6-2222 यानि कि जून 1222 तक आप form फिलप कर पाएगे September 2222 में exam conduct करा जाएगा लगवग और इसके बाद यहाँ पर next post रहेगी आपकी requirement of constable driver in Delhi police examination 2222 तो इसका जो exam conduct करा जाएगा वो देख सकते हैं अक्टूबर 2222 में यहाँ पर conduct करा जाएगा और form फिलप की बात करें तो 27 जून से लेकर 27 जोलाइटा का 26 जोलाइटा का form फिलप कर पाऊगे इसके बाद जो अगली post यहाँ पर राखी गई है requirement of head constable, AWO और TPU in Delhi police के अंतरगत vacancy निकाली गई है इसके जो online form फिलप होंगे 4 जोलाइटा का form फिलप कर पाऊगे नवंबर 2222 में यहाँ पर exam conduct करा जाएगा 8 ते नमबर पर जो vacancy निकाली गई है, sub inspector in Delhi police के अंतरगत यहाँ पर post निकाली जाएगी exam form की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, 14 अगस्त से लेकर 13 यहाँ पर सप्तेंबर तक आप online form फिलप कर पाऊगे दिसंबर 2222 में exam conduct करा जाएगा, इसके बाद यहाँ पर junior हिंदी translator और junior translator और senior यहाँ पर हिंदी translator के लिए vacancy निकाली जाएगी इसका जो exam है वो यहाँ पर दिसंबर 2222 में conduct होगा, और यहाँ पर बात करें form की, तो 22 अगस्त से लेकर 21 सेप्तेंबर तक आप online form भर सकते हैं और यहाँ पर रहेगी next post scientific assistant के लिए, तो इसकी जो post है वो आप देख सकते हैं online form फिलाप कर पाएंगे, आप 29 अगस्त से लेकर 28 सेप्तेंबर तक exam आपका जनवरी 2223 में conduct होगा, इसके बाद जो अगली भरती निकाली जाएगी requirement of MTS, देख सकते हैं आपर धहली पुलिस के अंतरगत यहाँ पर vacancy निकाली जाएगी और यहाँ पर जो form भरे होंगे 11 अक्टूबर से लेकर 15 जनवरी 2222 तक आप form फिलाप कर पाओगे, फरवरी 2323 में exam conduct कराएगा, next post रहेगी यहाँ पर junior engineer, civil engineer, mechanical engineer, यह पर electrical engineer, इन सभी पर यहाँ पर post पर vacancy निकाली जाएगी, तो 28 य और यहाँ पर exam की बात करें, तो March 2023 में exam conduct कराएगा, SSC की इस वरती के लिए, अब बात करते हैं, यहाँ पर इस 10 गराप पर great C and D examination के लिए, तो यहाँ पर देख सकते हैं, 5 December 2022 से online form फिलाप कर पाओगे, 31, 12, 23 तक, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, April 2023 में यहाँ पर exam conduct किय जाएगा, इसके बाद रहेगी, अगली post requirement of constable executive male और female देहली पुलिस के अंतरगत vacancy, यहाँ पर देख सकते हैं, 9 January 2023 से लेकर, 12 February 2023 तक, exam form फिलाप कर सकते हो, मई 2023 में exam conduct कराएगा, आज तेहाँ पर 15 नमबर पर post रखी गई, आप देख सकते हैं, Constable GD in Central Arm Police Force के लिए, यहाँ पर post निकाली गई है, इसमें आप देख सकते हैं, 22 February 2023 से लेकर, 31 March 2023 तक, आप online आभिदन कर पाओगे, June 2023 में exam conduct कराएगा, तो टोटल 15 परकार की इस calendar में आपको post दी गई है, यानि कि SSC की तरफ से पूरे साल यहाँ पर भरती चलने वाली है, और आपको यहाँ पर कापी कर सकते हैं, और अपनी तैयारी की according उसको जो है, पास आउट करके अपनी जोब प्राप्त कर पाएंगे, और दोस्तों बात करते हैं, अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं, इस पीडियाप को यह एक्जाम केलेंडर को, तो आप हमारे टेलिग्राम ग्रूप को अपने फ्रेंड एंड फैमिली मेंबर में, और चैनल पर अगर आप पहली बार आएं, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, मिलते हैं एको न्यू वीडियो में, एको न्यू लेटिस्ट अपडेट के साथ, जैहिंद!